नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की उदया तिथि दशमी और गुरुवार का दिन है। दशमी तिथि आज सुबह दस बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगी, उसके बाद एकादशी तिथि लग जाएगी। आज दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट तक वैधित योग रहेगा। साथ ही आज दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा, उसके बाद मूल नक्षत्र लग जाएगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और samudrik shatra की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिषीय गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 17 अगस्त की दोपहर पहले ग्यारह बजकर उनचास मिनट से अगली सुबह पाँच बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 18 अगस्त की सुबह पाँच बजकर छत्तीस मिनट से सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट से दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 17 अगस्त की सुबह आठ बजकर छः मिनट से सुबह आठ बजकर ग्यारह मिनट तक और एक बार फिर सुबह दस बजकर सत्ताईस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा।
कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 17 अगस्त की दोपहर पहले ग्यारह बजकर उनचास मिनट से शाम पाँच बजकर नौ मिनट तक और एक बार फिर शाम पाँच बजकर उनतीस मिनट से शाम छः बजकर बावन मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 17 अगस्त की दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट से शाम पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक और एक बार फिर शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट से शाम सात बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 16 अगस्त की दोपहर बारह बजकर चवालीस मिनट से शाम पाँच बजकर तेरह मिनट तक और एक बार फिर शाम छः बजकर पचपन मिनट से रात ग्यारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 19 अगस्त की दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शाम छः बजकर चवालीस मिनट तक और एक बार फिर शाम सात बजे से रात आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट से दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं बन रहा है। अब यह अशुभ समय 18 अगस्त की सुबह सात बजकर पैंतीस मिनट पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, मिथुन, कर्क और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर दो बजकर चार मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर तैंतालीस मिनट तक। मुंबई दोपहर दो बजकर अट्ठारह मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर चौवन मिनट तक। चंडीगढ़ दोपहर दो बजकर छः मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर पैंतालीस मिनट तक। लखनऊ दोपहर एक बजकर उनचास मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर सत्ताईस मिनट तक। भोपाल दोपहर दो बजकर एक मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर अड़तीस मिनट तक।
कोलकाता दोपहर एक बजकर सत्रह मिनट से दोपहर दो बजकर चौवन मिनट तक। अहमदाबाद दोपहर दो बजकर बीस मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर सत्तावन मिनट तक और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर बाईस मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज जो शुभ दिशा है उत्तर। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि। मेष राशि वालों, आज आपका दिन बढ़िया रहेगा। आज परिवार में विशेष लोगों का आवागमन हो सकता है। आज आप इसकी तैयारी में व्यस्त रहेंगे। आज आप अपने जीवन में किसी प्रकार का कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं, परंतु कुछ उलझनों के कारण आप फंसे हुए हैं। कविता लिखने के शौकीन लोगों को आगे बढ़ने का प्लेटफॉर्म किसी दोस्त की मदद से मिलेगा। आज आपके वैवाहिक जीवन में ढेरों खुशियां आएंगी। इस राशि के सरकारी विभाग के कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी हो सकती है। साथ ही जल्द ही कोई अच्छी खबर भी मिलेगी। लवमेट अपने रिश्ते की जानकारी घर वालों को देंगे। आपके प्रस्ताव पर सोच विचार करने का समय लेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है सिक्स। वृष राशि वालों, आज आपका दिन बेहतरीन रहेगा। कारोबार में अपनी मेहनत से आगे बढ़ेंगे। आज कोई अच्छी खबर आपको मिलेगी। आज शाम का समय बच्चों के साथ बिताएंगे, उनके मन की बातों को समझेंगे। काफी समय से आपके रिश्ते की बात चल रही थी, वो जल्द ही पक्की होगी। आज आपके तय किए गए काम समय से पूरे होते नजर आ रहे हैं। साथ ही कुछ काम वक्त से पहले पूरे करने की वजह से खुद के लिए प्रसन्नता मिलेगी। आज बाहर के खाने को जहां तक हो सके अवॉइड करें। दोस्तों के साथ आज मूवी देखने का प्लान बना सकते हैं। बुजुर्गों को अपनी सेहत में बदलाव नजर आएंगे। आज आपको बेहतर महसूस होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है एक। मिथुन राशि वालों, आज आपका दिन खुशहाल रहने वाला है। इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबारियों को लाभ के योग बन रहे हैं। वैवाहिक जीवन में अपनापन रहेगा। आज शाम को डिनर बाहर करेंगे। बच्चों के साथ आपसी लगाव बढ़ेगा। शिक्षकों के ट्रांसफर की परेशानियां खत्म होंगी। आप जहां चाहते हैं ट्रांसफर वहीं होगा। आर्थिक स्थिति में मजबूती आएगी। आज व्यापार में सफलता के अनेक अवसर मिलेंगे। आप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में ट्रेनर के पद पर हैं तो आज कोई बड़ी खुशखबरी मिलेगी। स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन बढ़िया रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाइन।
कर्क राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। आज दोस्त आपका मनोबल बढ़ाएंगे। आज आपके स्वास्थ्य में बेहतरी बनी रहेगी। आज सोची हुई कार्य योजनाओं को पूर्ण करने में सफलता मिलेगी। जमीन जायदाद से जुड़े कार्य से आगे बढ़ेंगे। आज परिवार का कोई संपत्ति संबंधित समस्या आज सुलझ जाएगी, जिसमें आपको वरिष्ठ सदस्यों की मदद भी मिलेगी। भाई व बहनों का सहयोग आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा और मां की कोई इच्छा भी पूरी होने से आप खुश रहेंगे। आज आपकी किसी बड़ी कंपनी के साथ डील फिक्स होने की संभावना है। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है दो। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। खान पान में लापरवाही स्वास्थ्य के लिए हानिकारक साबित हो सकती है। कानूनी कार्यों के लिए भागदौड़ से थकावट का एहसास होगा। दाम्पत्य जीवन में चलो आज एक दूसरे को समझकर चलना होगा, इससे गलत फहमियां नहीं होंगी। कारोबार में सुखद बदलाव आएगा। इस राशि के प्रतियोगी परीक्षा के छात्रों को समझदारी से तैयारी करनी चाहिए। माता-पिता की जिम्मेदारियों को उठाने का पूरा प्रयास करेंगे। आज जल्द ऑफिस का काम निपटाकर घर वालों को समय देंगे। प्रॉपर्टी डीलिंग के कारोबारियों का दिन लाभदायक रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है चार। कन्या राशि वालों, आज का दिन आपके अनुकूल रहने वाला है। आपको अपने जीवन के धन से संबंधित कुछ समस्याएं परेशान कर सकती हैं। आज आप बड़ों का आशीर्वाद लेकर काम पर निकलें। आज जीवन साथी के लिए कुछ स्पेशल कर सकते हैं, उन्हें अच्छा फील होगा। नया कारोबार शुरू किया गया है तो उससे अच्छा लाभ होगा। आज आपको स्वास्थ्य संबंधित समस्या से काफी आराम मिलेगा। छात्रों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। किसी टॉपिक को समझने में सहपाठियों की मदद मिलेगी। कुल मिलाकर आज का दिन अच्छा रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है पाँच। तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए शानदार रहने वाला है। आपका मन आज किसी बात को लेकर बहुत अधिक प्रसन्न रहेगा। आप मन ही मन फूले नहीं समाएंगे। आध्यात्मिकता से अपने मन को बहुत अधिक शांत रखने की कोशिश करेंगे। आज अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। आप सुखद पलों का अनुभव करेंगे। नौकरी में बदलाव के साथ अच्छी ग्रोथ मिलने की संभावना है। आप किसी मांगलिक समारोह में शामिल होंगे। आपको आपकी मेहनत के अच्छे परिणाम मिलेंगे। कार्यक्षेत्र में आप ऐसे व्यक्तियों से जुड़ेंगे जिनसे आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है तीन।
वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खुशियों से भरा रहने वाला है। आपको आज समाज में मान सम्मान मिलेगा, जिससे आपका मन बहुत ही संतुष्ट रहेगा। आपका मन धार्मिक कार्यक्रमों में लगा रहेगा। आप किसी मंदिर में दान पुण्य का सामान बांट सकते हैं। छात्रों की बात करें तो छात्रों को आगे बढ़ने के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करनी चाहिए। परिवार के सदस्यों में यदि किसी प्रकार की अनबन चल रही है तो वो सुलझ सकते हैं, सुलझ सकती है, जिससे आपके परिवार में शांति का माहौल रहेगा। नौकरी करने वाले लोगों के लिए दिन ठीक है। अपने कार्य क्षेत्र में मन लगा रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है सेवन। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खास होने वाला है। आज आप किसी प्रकार की किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं, जहां आपको व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए नए अवसर प्राप्त होंगे और कोई बड़ी डील भी प्राप्त हो सकती है, जिससे आपकी आर्थिक समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। व्यापार को बढ़ाने के लिए आप कोई नया काम भी कर सकते हैं, जिसमें आपको धन का लाभ होगा। आज का दिन अच्छा रहेगा। आपके अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे तथा वो आपके काम को देखकर आपकी पदोन्नति कर सकते हैं और आपको बोनस इत्यादि भी दे सकते हैं। जीवन साथी के साथ आपका तालमेल सही बना रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है एक। मकर राशि वालों, आज का दिन फेवरेबल रहने वाला है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए आज उनके किसी कार्य से अधिक धन लाभ होगा। व्यापार करने वाले लोगों का व्यापार अच्छा रहेगा। अपने परिवार के किसी सदस्य की सेहत को लेकर आप थोड़ा सा चिंतित रहेंगे, परंतु बाद में सब ठीक हो जाएगा। ईश्वर आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। संतान की ओर से मन में संतोष रहेगा तथा जीवन साथी का आपको भरपूर साथ मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है दो। कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए उत्तम रहने वाला है। कार्य क्षेत्र में आपके कामों की वाहवाही होगी और आपको आपकी मेहनत का पूरा फल मिलेगा। आज आपको अचानक कोई पुराना रुका हुआ धन प्राप्त हो सकता है, जिससे आपका मन बहुत अधिक प्रसन्न रहेगा। आज आपको आपके ससुराल पक्ष से कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। आप अपनी माताजी से आज अपने मन की किसी इच्छा को जाहिर कर सकते हैं। जो विद्यार्थी विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं, उन्हें आज किसी संस्था से जुड़कर विदेश जाने का मौका मिलेगा। कुल मिलाकर आज आपका दिन शानदार रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है पाँच।
मीन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आपका धन आज किसी शुभ काम में खर्च होगा, जिससे आपका मन प्रसन्न होगा। आपके परिवार में आपके कामों को देखते हुए आपकी प्रसिद्धि बहुत अधिक बढ़ सकती है। नौकरी करने वाले लोगों के लिए आज का दिन थोड़ा सा सावधानी से रहने वाला होगा। यदि आपके सहकर्मियों से किसी प्रकार की अनबन चल रही है तो वो आज ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। लवमेट आज कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है सेवन। और अब बात उनकी जिनका आज जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज मछली को चारा डालें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज एक साथ भगवान की आरती करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों, आज का दिन किसी से चल रही नाराजगी को दूर करने के लिए बढ़िया है, आप कोशिश कर सकते हैं। मूलांक दो, आज दोस्त के किसी अनुष्ठान में जाएंगे, वहां उनको काम में आप मदद करेंगे। मूलांक तीन, आज आप बर्थडे पार्टी अटेंड कर सकते हैं जहां आप खूब एंजॉय करेंगे। मूलांक चार, अपने स्वभाव को पूरी तरह से बेहतरीन रखें जिससे लोग आपसे खुश होंगे। मूलांक पाँच, आज आपके द्वारा सोशल मीडिया पर की गई कोई पोस्ट लोगों को बहुत पसंद आएगी। मूलांक छः, आज वाहन खरीदने का मन बना रहे हैं तो घर वालों की राय अवश्य ले लें। मूलांक सात, जीवन साथी के साथ आज पुरानी बातें करेंगे और कुछ अच्छे पलों को याद करेंगे। मूलांक आठ, सजावट के कारोबारियों को आज कोई नई डील मिलेगी जिससे अधिक लाभ होगा। मूलांक नौ, आज आपके लिए खुशी का दिन है, आपके सपनों को आज नई पहचान मिलने वाली है। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे आग्नेय कोण में लकड़ी का फर्नीचर रखने से होने वाले फायदे के बारे में। लकड़ी का फर्नीचर रखने के लिए आग्नेय कोण यानी दक्षिण पूर्व दिशा का चुनाव करना बेहतर होता है। इस दिशा में लकड़ी का फर्नीचर रखने से आपके घर के सदस्यों का विकास निरंतर होता रहता है। इससे आपके व्यापार में भी बढ़ोतरी होती है, साथ ही घर की बड़ी कन्या को इससे बहुत अधिक फायदा मिलता है। उनका स्वास्थ्य बेहतर रहता है। अगर वो कोई बिजनेस करती हैं तो उसमें उन्हें अप्रतिम लाभ देखने को मिलते हैं। आपको ये भी बता दूं कि अगर आप इस दिशा में हरा रंग किया हुआ लकड़ी का फर्नीचर रखते हैं या फर्नीचर पर कोई हरे रंग की चीज़ रखते हैं तो ये आपके लिए और भी फायदेमंद होगा। वैसे आप आग्नेय कोण के अलावा पूर्व दिशा में भी लकड़ी का फर्नीचर रख सकते हैं, बशर्ते कि वो अधिक भारी न हो। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा आग्नेय कोण में लकड़ी का फर्नीचर रखने से होने वाले फायदे के बारे में। उम्मीद है कि आप इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की विशेष, सबसे विशेष बात, आज श्रावण शुक्ल पक्ष की उदया तिथि दशमी और गुरुवार का दिन है।
दशमी तिथि आज सुबह दस बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगी, उसके बाद एकादशी तिथि लग जाएगी। आज दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट तक वैधित योग रहेगा। वैधित योग स्थिर कार्यों हेतु ठीक है, परंतु यदि कोई भागदौड़ वाला कार्य अथवा यात्रा आदि करनी हो तो इस योग में नहीं करनी चाहिए। साथ ही आज दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा, उसके बाद मूल नक्षत्र लग जाएगा। ज्येष्ठा नक्षत्र की चर्चा तो हम आपसे कल ही कर चुके हैं, लिहाजा आज हम बात करेंगे मूल नक्षत्र के बारे में। आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों में से मूल 19वां नक्षत्र है। मूल शब्द का अर्थ होता है केंद्रीय बिंदु या जड़। इसके अनुसार एक साथ बंधी हुई कुछ पौधों की जड़ों को मूल नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है। ये नक्षत्र बहुत से रहस्यों, गुप्त विद्याओं और अदृश्य शक्तियों के साथ जुड़ा रहता है। इस नक्षत्र की एक खासियत ये भी है कि जिस प्रकार किसी पेड़ को काट देने के बाद भी वो अपनी जड़ों के माध्यम से अपने शरीर को पुनः प्राप्त कर लेता है, उसी प्रकार मूल नक्षत्र भी अपनी खोई हुई शक्ति और आधिपत्य को पुनः प्राप्त कर लेने की क्षमता रखता है। अगर मूल नक्षत्र में जन्मे लोगों की बात की जाए तो ये लोग आमतौर पर अपने लक्ष्य के प्रति केंद्रित होते हैं। ये कठिन से कठिन लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तब तक प्रयास करते रहते हैं जब तक कि अपने लक्ष्य को प्राप्त न कर लें। साथ ही आपको बता दूं कि मूल नक्षत्र का पेड़ साल है, जो कि श्री विष्णु भगवान को बहुत ही प्रिय है। लिहाजा मूल नक्षत्र के दौरान साल के पेड़ की पूजा करना बड़ा ही लाभकारी होगा, खास करके उन लोगों के लिए जिनका जन्म मूल नक्षत्र में हुआ है। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी, आपको मान सम्मान तथा शोहरत में बढ़ोतरी भी होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले वैदिक योग और मूल नक्षत्र की। और अब बात करते हैं गुरुवार और मूल नक्षत्र के संयोग में किए जाने वाले उपायों की। अगर आप अपनी बौद्धिक क्षमता में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज के दिन स्नान आदि के बाद साफ कपड़े पहनकर देवगुरु बृहस्पति का ध्यान करते हुए उनके इस मंत्र का जप करें। मंत्र है ओम ऐं क्लीं बृहस्पतये नमः। आज के दिन इस मंत्र का 21 बार जप करने से निश्चित रूप से अपनी बौद्धिक, आपकी बौद्धिक क्षमता में बढ़ोतरी होगी। अगर आप अपने बिजनेस की बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो उसके लिए आज के दिन भगवान विष्णु को चंदन का तिलक लगाएं। साथ ही भगवान विष्णु के सामने चंदन की खुशबू वाली धूप बत्ती जलाएं और अपने बिजनेस की बढ़ोतरी के लिए प्रार्थना करें।
आज के दिन ऐसा करने से आपके बिजनेस में अपने आप बढ़ोतरी होने लगेगी। अगर आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ वैचारिक समस्याएं चल रही हैं जिसकी वजह से अक्सर आपके और आपके जीवन साथी के बीच अनबन होती रहती है, तो इस स्थिति से बाहर निकलने के लिए आज के दिन दूध और चावल की खीर बनाएं और हो सके तो उसमें थोड़ा सा केसर भी डाल दें। अब श्री विष्णु को इस खीर का भोग लगाएं, साथ ही इस मंत्र का जप करें। मंत्र है माधवाय नमः, माधवाय नमः। आज के दिन ये उपाय करने से आपके दाम्पत्य जीवन में चल रही समस्याएं जल्द ही समाप्त होंगी। अगर आप अपने किसी शत्रु से परेशान हैं और उस पर विजय पाना चाहते हैं तो अपने शत्रु पर विजय पाने के लिए आज के दिन एक छोटा सा पीले रंग का कपड़ा लीजिए और साथ ही एक कटोरी में पानी की सहायता से थोड़ी सी हल्दी घोल लें। अब उस पीले रंग के कपड़े पर घोली हुई हल्दी से अपने शत्रु का नाम लिखें और उस कपड़े को श्री विष्णु के मंदिर में जाकर भगवान के चरणों में रख दें। आज के दिन ऐसा करने से आपको जल्दी ही अपने शत्रु पर विजय प्राप्त होगी। अगर आप पढ़ाई के सिलसिले में विदेश जाना चाहते हैं लेकिन आपका काम नहीं बन रहा है, तो आज के दिन अपने गुरु या अपने माता-पिता का आशीर्वाद लेकर देवगुरु बृहस्पति के इस मंत्र का जप करें। मंत्र है ओम ग्रांग ग्रीं ग्रौं सह बृहस्पतये नमः। आज के दिन इस मंत्र का जप करने से आपको पढ़ाई के सिलसिले में विदेश जाने में जो भी दिक्कतें आ रही हैं वो जल्दी ही दूर होंगी। अपने हर काम को बेहतर ढंग से पूरा करने के लिए आज के दिन स्नान आदि के बाद भगवान विष्णु के नारायण स्वरूप का ध्यान करें और साथ ही श्री नारायण के इस मंत्र का जप करें। मंत्र है ओम नमो भगवते नारायणाय। आज श्री नारायण के इस मंत्र का ग्यारह बार जप करने से आप अपने काम को बेहतर ढंग से पूरा कर पाएंगे। अगर आप अपनी वास्तविक यात्रा से अर्थ लाभ पाना चाहते हैं, अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को बेहतर करना चाहते हैं, तो आज के दिन एक केसर की डिब्बी लेकर उसे भगवान विष्णु के चरणों में लगाकर अपने पास रख लें और जब कभी आप किसी व्यावसायिक यात्रा से बाहर जाएं तो उस केसर से अपने माथे पर तिलक लगाकर जाएं। लेकिन अगर आप केसर न ले सकें तो आप एक डिब्बी में सूखी हल्दी ले लें। आज के दिन ऐसा करने से आपको व्यावसायिक यात्राओं से अर्थ लाभ जरूर मिलेगा, लिहाजा आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बेहतर होगी। अगर आपकी संतान की गतिविधियों के प्रति आपको हमेशा चिंता बनी रहती है तो आज के दिन आपको एक नया पीले रंग का कपड़ा लेकर उसे अपनी संतान के हाथों से स्पर्श कराकर श्री विष्णु मंदिर में चढ़ाना चाहिए। साथ ही इस मंत्र का ग्यारह बार जप करना चाहिए। मंत्र है ओम ऐं क्लीं बृहस्पतये नमः।
ओम ऐं क्लीं बृहस्पतये नमः। आज के दिन ऐसा करने से आप अपनी संतान की गतिविधियों के प्रति आपकी चिंता दूर होगी। अगर आप घर के बड़े बुजुर्गों के साथ प्रेम भाव बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको श्री विष्णु भगवान की विधि पूर्वक पूजा करनी चाहिए और भगवान को आम रस का भोग लगाना चाहिए। भोग लगाने के बाद प्रसाद के रूप में थोड़ा सा आम रस खुद ग्रहण करें और घर के बड़े बुजुर्गों को भी दीजिए। आज के दिन ऐसा करने से घर के बड़े बुजुर्गों के साथ आपका प्रेम भाव बना रहेगा। अगर आप जीवन में नेगेटिव सिचुएशन से बचे रहना चाहते हैं तो आज के दिन आपको भगवान विष्णु की पूजा के समय पांच गोमती चक्र लेकर भगवान के सामने रखने चाहिए और उनकी विधि विधान पूर्वक धूप दीप आदि से पूजा करनी चाहिए। पूजा के बाद उन गोमती चक्र को उठाकर एक पीले रंग के कपड़े में बांधकर अपने पास रख लें। आज के दिन ऐसा करने से आप जीवन में नेगेटिव सिचुएशन से बचे रहेंगे। अगर आप अपनी जिम्मेदारियों का अच्छे से निर्वहन करना चाहते हैं, यानी उन्हें बिना किसी परेशानी के अच्छे से निभाना चाहते हैं, तो आज के दिन आपको ओम नमो भगवते नारायणाय इस मंत्र का 108 बार जप करना चाहिए और मंत्र जप के बाद श्री विष्णु को पीले रंग के फूल अर्पित करने चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आप अपनी जिम्मेदारियों का अच्छे से निर्वहन कर पाएंगे। अगर आप अपने संतान को करियर में सफल बनाना चाहते हैं या जिनकी संतान बिजनेस कर रही है और उनके बिजनेस में बढ़ोतरी चाहते हैं, तो आज सूखा नारियल घिसकर उसमें एक बूंद बादाम का तेल मिलाकर किसी मंदिर या धर्म स्थल पर दान कीजिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी संतान को करियर में सफलता अवश्य मिलेगी और आपके बिजनेस में बढ़ोतरी होगी। अगर आप अपनी संतान को सभी कार्यों में अव्वल रखना चाहते हैं, साथ ही संतान पाने की इच्छा रखते हैं, तो आज स्नान आदि के बाद सूर्यदेव के तंत्रोक्त मंत्र का जप कीजिए। मंत्र है ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं स सूर्याय नमः। इस मंत्र का 11 बार जप कीजिए और जाप के बाद मंदिर में गेहूं के दलिए का दान कीजिए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी संतान हमेशा अव्वल रहेगी और अगर आप संतान पाने की इच्छा रखते हैं तो आपको जल्द ही संतान की प्राप्ति होगी। तो ये सारी चर्चा थी आज वैधृति योग और मूल नक्षत्र के बारे में। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का पूरा पूरा लाभ अवश्य उठाएंगे। इसके अलावा आज स्वतंत्रता दिवस है। आज पूरे भारतवर्ष में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ आज़ादी का अठहत्तरवां वर्ष, अठहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। आप सब जानते हैं कि भारतवर्ष को आज़ाद कराने के, करने के लिए अनेकों वीरों ने हंसते हंसते अपने प्राणों को न्यौछावर कर दिया था। मैं आप सबको स्वतंत्रता दिवस की बधाई देता हूं और उन वीरों को नमन करता हूं जिन्होंने भारत की आज़ादी के लिए अपने प्राण न्यौछावर किए हैं।
और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आज आपके घर पर कोई करीबी रिश्तेदार आ सकता है, इससे आपका घर खुशियों से भरा रहेगा। बी, आज आपकी मेहनत और लगन देखकर जूनियर्स आपसे कुछ नया सीखेंगे, आपकी रिस्पेक्ट बढ़ेगी। सी, आज बिजनेस में परिवार का पूरा समर्थन मिलेगा, घर के सभी सदस्यों में तालमेल बना रहेगा। डी, आज आपका दिन बेहतरीन है, आप कोई नया कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। ई, आपका मन अध्यात्म की तरफ रहेगा, आप किसी से इस विषय में अपने विचार व्यक्त करेंगे। एफ, आज अगर किसी इंटरव्यू में आना जाना है तो बात करते समय अपने आत्मविश्वास में कमी ना आने दें। जी, आज किसी से खास विषय पर कुछ भी कहने से पहले विचार करना आवश्यक होगा। एच, आज आप बड़े बुजुर्गों की सेहत का ख्याल रखेंगे और उनके साथ अच्छा समय बिताएंगे। आई, आज ऑफिस में काम समय से पूरा कर देने पर बॉस आपसे खुश रहेंगे, आपको शाबाशी मिलेगी। जे, आज आपको पढ़ाई के प्रति मेहनत करते रहना चाहिए, आने वाले समय में ये मेहनत रंग लाएगी। के, उन्नति पाने के सुनहरे मौके मिलेंगे जिससे आपका करियर बेहतरीन होगा। एल, किसी मामले को लेकर आप थोड़ी उलझन में रह सकते हैं, लेकिन समय बीतने के साथ सब अच्छा हो जाएगा। एम, परिवार वालों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताएंगे जिससे आपके रिश्ते में मधुरता बढ़ेगी। एन, आज आपके दोस्त ज़रूरत के समय आपकी मदद करेंगे, आप उनका बहुत आभार मानेंगे। ओ, जिस काम की आपको जानकारी नहीं है वो काम आपको करने से बचना चाहिए। पी, अपने मन को शांत बनाए रखें, कोई भी ऐसी बात अपने मन में ना आने दें जिससे उलझन हो। क्यू, कारोबारियों के लिए आज का दिन फायदेमंद रहेगा, आपको किसी कस्टमर के जरिए धन लाभ होगा। आर, किसी के साथ चल रही अनबन आज खत्म हो जाएगी, रिश्ता और अच्छा बनेगा। एस, ऑफिस में दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा जिससे आपका कोई काम पूरा होगा। टी, आज आप सभी तरह की परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार रहेंगे। यू, संतान के साथ आज कुछ अच्छा होगा जिससे आपको खुशी मिलेगी। वी, आज आपको थकान महसूस हो सकती है। अच्छी डाइट आपको फिट रखने में मदद करेगी। डब्ल्यू, आज आपकी बनाई गई योजनाएं पूरी होंगी जिससे आप बहुत खुश होंगे। एक्स, आज आप अपने, आज आप किसी से अपने मन की बात कहेंगे, वो आपकी भावनाओं को समझने की कोशिश करेगा। वाई, आज अपने कार्यों में आप गंभीरता दिखाएंगे, घर की जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश करेंगे। जेड, आज का दिन खुद में बदलाव लाने के लिए अच्छा है, सफलता जल्द ही आपके कदम चूमेगी। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं हिमाचल के जुब्बल शिव मंदिर के दर्शन। ये मंदिर हिमाचल की राजधानी शिमला से कुछ ही दूरी पर जुब्बल नामक स्थान पर स्थित है। मंदिर के आसपास का वातावरण अत्यंत मनोहारी है। मंदिर के पास एक छोटी सी नदी की धारा भी बहती है। मंदिर पूरी तरह से हिमाचली शैली में बनाया गया है, जो लकड़ी और पत्थर की मदद से बनाया गया है। कहा जाता है कि पुरातन काल में एक बार जुब्बल के राजा भारी मुसीबत में पड़ गए थे। तब ब्राह्मणों के कहने पर राजा ने यहाँ भगवान शिव का मंदिर बनाया। तभी से इस मंदिर की काफ़ी मान्यता है। तो आप भी घर बैठे कीजिए इस अद्भुत शिव मंदिर के दर्शन। और अब बात samudrik shatra की। samudrik shatra में आज हम बात करेंगे आंखों के फड़कने के बारे में। samudrik shatra के अनुसार दाईं आंख का फड़कना पुरुषों के लिए शुभ माना जाता है, जबकि बाईं आंख का फड़कना महिलाओं के लिए शुभ माना जाता है। यदि पुरुषों की दाईं आंख की ऊपरी पलक और भौहें फड़कती हैं तो माना जाता है कि उनके मन की सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं और पदोन्नति व धन लाभ होता है। परंतु अगर महिलाओं की दाईं आंख की ऊपरी पलक और भौहें फड़कें तो उनके लिए ये शुभ मानी जाती है और उनके सारे काम बिगाड़ने वाली होती है, अशुभ मानी जाती है। वहीं अगर स्त्रियों की बाईं आंख की पलक और भौहें फड़कें तो उनके लिए बड़ा ही शुभ है, अच्छा है। लेकिन पुरुषों के लिए स्थिति बिल्कुल उल्टी हो जाती है। पुरुषों के किसी पुराने समय से, पुराने दुश्मन से कहीं कहा सुनी हो सकती है या किसी से दुश्मनी बढ़ सकती है। samudrik shatra में ये थी चर्चा आंखों के फड़कने के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 15 अगस्त को श्रावण शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि है। दशमी तिथि में कलम्बी के शाक का सेवन नहीं करना चाहिए। कलम्बी एक पत्तेदार सब्जी है जो कि पानी के स्रोत के पास उगती है। दशमी तिथि आज सुबह दस बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगी। उसके बाद एकादशी तिथि लग जाएगी जो कि कल सुबह नौ बजकर चालीस मिनट तक रहेगी।
एकादशी तिथि में शिम्बी यानी कि सेम की सब्जी का सेवन निषिद्ध है। इसका सेवन करना आपकी संतान के लिए हानिकारक हो सकता है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पूर्व। और अब वक्त है आज की टिप ऑफ द डे का। आज भगवान श्री विष्णु की पूजा करें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें www.indiatv.in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।